You. Last video में हमने सीखा कि हमें कैसे क्लासेस इनरोल करनी है, कैसे ज्वाइन करनी है और हमें उसकी लिंक कहाँ से मिलेगी। ये सारी चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में सीखी थी। अब और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने कोई क्लास इनरोल किया है और उसमें आपको नहीं ज्वाइन करना है तो आप नॉर्मली उस क्लास पर क्लिक करेंगे इनरोल्ड क्लास पर, और यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप I want to drop out पर क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा कि आप उस क्लास से आउट हो जाएंगे। मीन्स लाइक आप, आपके पास फिर से ऑप्शन आएगा कि आप इनरोल टू क्लास कर सकते हैं। ठीक है, तो अब क्योंकि हमने लास्ट वीडियो में सिर्फ होम स्क्रीन की बात की थी, अब इस वीडियो में हम कोर्स, मेंटर एंड प्ले इन तीनों की बात करेंगे। तो कोर्स में बेसिकली हमें क्या करना है, कोर्स एक्चुअली आप जब भी ये स्टडी करोगे तो आपको है ना कोई भी कोर्स स्किप नहीं करना है। मतलब कोई भी, जैसे for example introduction to Python को आपने स्किप करके डायरेक्ट डाटा टाइप्स स्टडी करने लगे, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। इससे मतलब ठीक से आपको समझ में नहीं आएगा। तो आप पहले इंट्रोडक्शन टू पाइथन पर क्लिक कीजिए और इसके बारे में सारी चीज़ें आप यहाँ से जान सकते हैं। ठीक है, और क्लासेस में ये इनके अलावा मतलब इनके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चंस आपको होते हैं तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। और इसके बाद में वेरिएबल, डाटा टाइप्स, इस टाइप से आप वन बाय वन स्टडी करेंगे। ठीक है, और अगर कोई भी इश्यूज आते हैं तो आप ग्रुप पर या फिर यहाँ पर मेंटर सेक्शन भी होता है, तो मैं थर्ड स्क्रीन पर आता हूँ। इन सारे कोर्सेज़ को आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ मेंटर सेक्शन पे आपको क्या करना है, मतलब दो ऑप्शन होते हैं आपके पास, मेराकी और इंग्लिश फाइव। क्योंकि आपने इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट की थी तो आपको इंग्लिश में ऐड किया गया है, इंग्लिश वाले ग्रुप में। तो आपको यहाँ पर कोई भी इश्यूज़ आते हैं, कोई भी क्लास ज्वाइन करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप यहाँ पर पोस्ट कर सकते हैं, so that we can help you out. And Meraki वाला जो है, मतलब यहाँ पर जो मेराकी का चैट बॉक्स है, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली आपको क्लास की लिंक मिल जाती है। आ, तो लिंक पर आप, लिंक यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर डायरेक्टली बटन के द्वारा आपको क्या होगा कि आ, उस क्लास को ज्वाइन करने की सुविधा है यहाँ पर। ठीक है, तो आप यहाँ पर नॉर्मली बटन पर क्लिक करके और क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें अगर कोई भी इश्यूज़ आते हैं तो आप स्टडी के रिगार्डिंग कोई भी इश्यूज़ आते हैं आप यहाँ पर चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं मेंटर सेक्शन के अंदर। ठीक है, अब जो हमारा लास्ट ऑप्शन होता है प्ले। ठीक है, तो प्ले पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर नॉर्मली टू टाइप्स के, मतलब यहाँ पर टाइपिंग गुरु होता है। अगर आप इसे टाइपिंग गुरु के द्वारा मतलब आप टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कीबोर्ड की आवश्यकता होगी।
ठीक है। लेकिन आ, हम अभी यहाँ पर सिर्फ पाइथन की बात करते हैं। तो पाइथन में हमें क्या करना है, पाइथन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको नॉर्मली यहाँ पर ही कोड कर सकते हैं, ठीक है। लाइक आप वहाँ से स्टडी करेंगे और कोड करने के लिए आपको कहाँ पर मतलब लैपटॉप लैपटॉप की ज़रूरत है क्या, कंप्यूटर की ज़रूरत, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर आप नॉर्मली कोड लिख सकते हैं, ठीक है। Meraki ऐप की सबसे अच्छी खासियत वाली बात यही है कि यहाँ पर आपको ऑप्शन होता है कि आप यहाँ पर कोड लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए, मैं लिखता हूँ प्रिंट हेलो ऑल, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर नॉर्मली आप कोड लिख सकते हैं और रन का ऑप्शन जहाँ पर आता है यहीं पर रन का ऑप्शन भी है, तो आप अपना कोड भी यहाँ पर रन कर सकते हो। यहाँ पर अपनी फ़ाइल सेव कर सकते हो, फाइल को डिलीट कर सकते हो, टैब, और यहाँ पर आपको रन का ऑप्शन है तो यहाँ पर देखिए आप आउटपुट आपको मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी स्टडी यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं। और अगर कोई भी इश्यूज आते हैं तो आप आ, किन्हीं इन मेंटर्स वाले सेक्शन पे जाके ग्रुप्स में पूछ सकते हैं कि मुझे ये इशू आ रहा है, ठीक है, और हम लोग आपकी हेल्प करेंगे। Thank you.